नमस्कार आपका स्वाकते राजमामा टीवी पे मैं पूर्णम आपके साथ हरियाना में जन्मे सुनिल थीटर की पढ़ाई कर किस्मत आजमाने मुंबई आ गए शुरुआत में उन्हें लगा कि यहां काम आसानी से मिल जाएगा इसी नासमजी की वज़ा से उन्हें बहुत स्ट्रगल करना पड़ा रिजेक्शन की वज़ा से उन्होंने इंडस्ट्री छोडने का प्लान भी बना लिया था हाला कि जिसे तेसे कड़ी मेहनत के दम पर उन्होंने इंडस्ट्री में अपनी जगह बनाई कॉमेडी नाइट्स विद कपिल शर्मा शो से उन्हें बहुत पॉपलेरिटी मिली शो से जादा हो कपिल के संग अपनी लड़ाई की वज़ा से चर्चा में रहे उनका कहना था कि कपिल शो के बाकी लोग से जानवों की तरह बरताव करते हैं कपिल ने एक पोस्ट के जरी उनसे माफी भी मांगी थी इसनाइट्स विद कपिल में गुत्ती के करिदार से सुनिल ने सबको खूब हसाया था ये करिदार फिंक्शनल नहीं बलकि उनकी कॉलेज की कलड़की से इंस्पायर था क्लासमेट्स एंस्पायर होकर सुनिल ने गुत्ती के करिदार को जिया और सफलता की सीरियां चड़ते गए इसी के साथ बने रहे राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद